नमस्कार, मैं Himanshu Mishra और आप देख रहे हैं the inside story. Inside story में आज हम बात करने वाले हैं Rahul Gandhi की। जी हां, bharat jodo yatra के 108वें दिन वो दिल्ली पहुंच गए हैं और दिल्ली में लाल किले पर खड़े होकर उन्होंने शानदार भाषण दिया। उसमें सरकार को घसीटा, उसमें मीडिया को भी घसीटा गया, लेकिन उन्होंने एक बात का जिक्र किया जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट था, सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण था। वो ये बात थी कि उन्होंने ये बताया कि जो मेरी छवि को खराब करने के लिए सरकार के द्वारा यानी कि बीजेपी के द्वारा जो करोड़ों हजारों करोड़ रुपए खर्च किए गए उसको उन्होंने धो डाला है, यानी कि बदल दिया है। तो आज इसी पर बातचीत करेंगे। सुकेश जी हमारे बीच है। सुकेश जी, क्या सच में Rahul Gandhi, क्योंकि पप्पू उन्हें कहा जाता है, तो वो जो पप्पू वाली छवि है उसे बदल डाला है उन्होंने?
संसद में खुद उन्होंने अपने आप को पप्पू कहकर संबोधित किया था कि बीजेपी के लोग उन्हें इस नाम से पुकारते हैं।
हम्म।
और ये एक बड़ा प्रश्नवाचक चिन्ह लगता है किसी भी राजनीतिक क्षेत्र में काम करने वाले कार्यकर्ता पे, जो कि बहुत प्रोमिनेंट नेता हो एक पार्टी का, जो पार्टी का अध्यक्ष रहा हो, कि उसे लोग डिस्क्रेडिट कर दें।
हम्म।
और congress इस समस्या से जूझ रही थी और ये Rahul Gandhi को मालूम था, मालूम है कि उन्हें जिस तरीके से पेंट किया गया है, ये छवि आ, लोगों के बीच जो डाली गई है उसका असर होता है।
हम्म। हम्म।
आज पहली बार मैंने सुना कि उन्होंने ये तो उन्होंने पहले कहा था कि उनकी छवि को खराब करने के लिए हजारों करोड़ रुपया फूंक दिया सरकार ने व्हाट्सएप के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से, और इसको मैंने दुरुस्त किया है, इसको मैंने खत्म कर दिया है।
हम्म।
उन्होंने कहा सच्चाई नहीं छुप सकती है। आखिर वो ऐसा क्यों कहते हैं? देखिए, Rahul Gandhi पे आरोप क्या था? Rahul Gandhi पे पहला आरोप है था कि वो एक रिलक्टेंट पॉलिटिशियन है, उनमें कंसिस्टेंसी नहीं है, वो भटक जाते हैं, वो इश्यूज पे टिके हुए नहीं रहते हैं, वो इतनी बड़ी पार्टी को एक साथ लेकर नहीं चल पा रहे हैं, क्योंकि उनके जितने राइट हैंड लेफ्ट हैंड पे जितने लोग खड़े रहते थे उसमें से अधिकतर पार्टी छोड़कर चले गए।
हम्म। हम्म।
तो वो जब अपने साथ वाले लोगों को जोड़कर नहीं चल सकते तो वो क्या ही भारत जोड़ेंगे और क्या ही उस पार्टी को खड़ा करेंगे। ये तमाम चीजें राहुल के खिलाफ जाती थी। And when the tide is against you, तब मुश्किल होती है। एक ऐसी प्रचंड सत्ता जो उनके सामने खड़ी है, नरेंद्र मोदी जो एक लोकप्रिय नेता के तौर पे है, वो एक कम्युनिकेटर के तौर पे जाने जाते हैं, उनकी छवि एक ऐसी है कि वो चीजों का मैनेजमेंट जानते हैं। उन पे यह आरोप है कि वो मार्केटिंग ऐसी करते हैं कि सामने वाला धाराशायी हो जाता है। तो आप ऐसे योद्धा से जब लड़ाई लड़ते हो तो खुद को आ, आप कैसे साबित करोगे कि मैं इससे लड़ सकता हूं? तो पहली तो चुनौती थी कि Rahul Gandhi उनसे लड़ सकते हैं कि नहीं।
हम्म।
Rahul Gandhi ने जो ये यात्रा निकाली या जो ये यात्रा सोची गई, कंसीव की गई होगी, तो मुझे लगता है उसके पीछे सबसे बड़ी वजह रही होगी कि Rahul Gandhi जब तीन महीने चार महीने तक लगातार सड़कों पर रहेंगे, रोज 25 किलोमीटर चलेंगे, तो ये दाग जो उन पे है वो धुल जाएगा कि वो रिलक्टेंट है, वो लेजी है, वो वो कंसिस्टेंट नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो इस यात्रा से Rahul Gandhi को यह लगता है, उनके समर्थकों को यह लगता है कि ये जो आरोप उन पर था, ये जो चस्पा किया गया था, ये जो फैलाया गया था, ये जो उनको डैमेज करने की कोशिश की गई थी उनकी छवि को, उसको उन्होंने एक तरीके से धोया है। ऐसा कम से कम Rahul Gandhi को लगता है। बीजेपी की तरफ से यह कोशिश होगी कि भारत जोड़ो, आज भी कहा है आईएनबी मिनिस्टर ने कि टुकड़े टुकड़े गैंग वाले लोगों के साथ चल के आप भारत जोड़ने की बात कर रहे हो, तो वो उन पे चिपकाने की ये कोशिश करेंगे। लेकिन Rahul Gandhi की कोशिश और congress की कोशिश एक फॉर्मिडेबल ओपोनेंट के तौर पे Rahul Gandhi को सामने रखने की है कि जो कंसिस्टेंट है, जो मुद्दों पे अड़ा हुआ है, जो आज भी नोटबंदी की बात करता है, गलत जीएसटी की बात करता है, जो चाइना के सवाल उठाता है, जो मुस्लिमों के हक की आवाज उठाता है, वो उसमें वोट बैंक नहीं देखता है। तो ऐसे नेता के तौर पर सामने रखने की है जो रियल इश्यूज के आधार पे नरेंद्र मोदी से लड़ता है। और अब तो लड़ाई रियल अपोजिशन चुनने की हो गई थी कुछ समय पहले तक कि दरअसल अपोजिशन कौन है, congress अपोजिशन में है कि नहीं है, क्योंकि सिर्फ दो राज्यों में उसकी सरकार थी, ये तीसरी राज्य हिमाचल प्रदेश में अभी अभी जीत हुई।
हम्म। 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 हम तो शतरपों को हम तो शतरपों को देखने लगे थे कि वो नेशनल politics में आ जाएंगे।
अशोक गहलोत भी अगर वहां पे नेता है, मुख्यमंत्री है, तो ये अशोक गहलोत की जादूगरी मानी जाती है।
हम्म। हम्म।
वो जादूगर भी है, इसलिए मैं जादूगरी शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं कि उन, उनकी अपनी सरकार है, वो congress की सरकार नहीं है।
हाँ। हम्म। हम्म।
कैप्टन अमरिंदर सिंह, लोग कहते थे कैप्टन अमरिंदर की सरकार है, ये congress की सरकार नहीं है।
हम्म।
तो Rahul Gandhi को जिस जिस तरीके से वो डिस्क्रेडिटेड अपने आप की पार्टी में भी होते जा रहे थे और पॉलिटिकल उस सर्किल में होते जा रहे थे, मुझे लगता है कि congress पार्टी इस आरोप से उनको अब मुक्त करना चाहती है।
हम्म।
और अब ये बात कही जाएगी, बहुत जगह आर्टिकल्स भी लिखे जा रहे हैं और तमाम आ, ऐसे राइटअप्स आ रहे हैं कि Rahul Gandhi एक कंसिस्टेंट नेता है। उन्होंने ये दो तीन महीने की यात्रा जो अपनी की है और आगे भी जो करने वाले हैं, ऐसी ऐसा सुनने में आया है कि एक चरण है ये, इसके बाद और भी यात्राएं वो करेंगे। तो इससे वो एक सीरियस पॉलिटिशियन के तौर पर स्टैब्लिश होंगे, जो इस समय congress की जरूरत है। उन्होंने आ, भले ही गांधी परिवार ने वो congress प्रेसिडेंटशिप की का पद छोड़ दिया हो, लेकिन वो उनका एक तरीके से आ, उनकी उन, उनको जो एनर्जी मिलती है, उनको जो उनको जो ताकत मिलती है वो गांधी परिवार से मिलती है। वो आज भी सबसे बड़े आ, सबसे बड़ा परिवार है congress के अंदर, और उससे वो मॉरल मॉरल कॉम्पास जिसको कहते हैं वो गांधी परिवार के इर्द गिर्द ही घूमता है। तो उसको एस्टैब्लिश करने की कोशिश थी और इसलिए Rahul Gandhi ने इसका इस्तेमाल किया कि हजारों करोड़ मेरी छवि को खराब करने के लिए कोशिश की गई सोशल मीडिया के माध्यम से, आज मैंने उसको खत्म कर दिया है।
Rahul Gandhi bharat jodo yatra से पहले जो थे और आज की डेट में, यानी कि 108 दिन हो गए हैं, <coughs> कन्याकुमारी से निकले दिल्ली पहुंच गए हैं। एक तो कॉन्फिडेंस तो उनके अंदर झलकता है, उनके भाषण में जिस जिस एनर्जी के साथ वो आज लाल किले पर मौजूद थे वो एनर्जी तो नज़र आती है। एक चीज़ और नज़र आती है कि वो पहले अपने आप को बचाते फिर रहे थे। bharat jodo yatra से पहले अगर उनके भाषण देखिए या फिर वो बचाते फिर रहे थे, बातें कुछ अलग नहीं कर रहे थे, जो बातें तब कर रहे थे वो बातें आज भी कर रहे हैं, लेकिन जो उनके ऊपर हमले होते थे उससे वो खुद को बचाते फिरते थे। लेकिन अब उन्होंने जो उन पर हमले होते हैं उसी की काट ढूंढ के और दोबारा यानी कि वार का पलटवार करने की जो टेक्निक है वो सीख ली है। मुझे ऐसा उनके भाषणों से नजर आता है।
नहीं, उन्होंने कहा, उन्होंने खुद कहा कि आज तक मैं कुछ नहीं बोला, मैं चुप रहा, मुझ पर तमाम आरोप लगाए गए, चस्पा करने की कोशिश की गई, लेकिन मैं चुप रहा।
हम्म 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 हम्म
लेकिन सच्चाई नहीं छुपती है।
हाँ, वो बाहर आ ही जाती है।
सच्चाई ये है, वो कहते हैं सच्चाई ये है कि जो आपने मेरे बारे में एक इमेज क्रिएट की है, एक बिल्ड की है, उस इमेज को मैंने खत्म कर दिया है।
हम्म
वो फेक इमेज बनाई थी मेरे बारे में, मैं रियल इश्यूज की बात करता हूं। और इसी कड़ी में वो बात करते हैं कि ये किसकी सरकार है, ये दरअसल हिंदू मुसलमान इतना क्यों किया आता है।
हम्म
उन्होंने मीडिया को भी आड़े हाथों लिया कि मीडिया पे भी 24 घंटे आप हिंदू मुसलमान देखेंगे, लेकिन मैं जब यात्रा में घूमा हूं तो ऐसा कोई, ऐसी कोई ईर्ष्या, ऐसा कोई द्वेष, ऐसा कोई आपस में टकराव दो गुटों के बीच में नहीं है। ये मैंने नहीं देखा, ये आप टेलीविजन पे देखते होंगे। वो इसलिए है क्योंकि उन्होंने एक एग्जाम्पल दिया कि आपकी जेब तराशी अगर हुई हो कभी, जेब कतरे ने आपका जेब काटा हो, तो पहले वो क्या करता है, पहले वो आपका ध्यान भटकाने की कोशिश करता है।
हम्म हम्म
तो वो ये बताने की कोशिश कर रहे कि थे कि दरअसल जो इश्यूज हैं, दरअसल जो रियल इश्यूज हैं, बेरोजगारी के, के इश्यूज हैं, जो स्मॉल एंड मीडियम सेक्टर में जो बिजनेस करने वाली छोटी छोटी इकाइयां थी जो जो बंद हो गई, बंद होने के कगार पे हैं, जो आपको नौकरियां देनी, जि, जिसमें आपको नौकरी देने का मादा था वो खत्म कर दी गई है, क्योंकि आ, कुछ business houses, preferred business houses हैं जिसको ये सरकार देना चाहती है और दरअसल वही लोग ये सरकार चला रहे हैं। ऐसा करके उन्होंने कनेक्ट बनाने की कोशिश की है युवाओं के साथ जो बेरोजगारी की समस्या से जूझ रहे हैं। इसलिए उन्होंने ये इशू उठाया कि आपका ध्यान भटकाने के लिए ये सवाल उठाए जाते हैं और मैं हिलने वाला नहीं हूं, मैं भटकने वाला नहीं हूं। तो अपनी तरफ से उन्होंने एक जो डाई हार्ड पॉलिटिशियन जो होता है वो दिखाने की कोशिश की कि मैं भटकने वाला नहीं हूं, मैं इन इश्यूज को उठाऊंगा, आपके लिए उठाऊंगा, समय आपके पास है और ये मौका आपके पास है कि आप मेरे साथ इस यात्रा में जुड़िए, मेरे विचारों से जुड़िए और इस इस सरकार को उखाड़ फेंकिए। ये लाख कहा जाए कि यात्रा पॉलिटिकल नहीं है, ये दरअसल ये यात्रा एक खांटी पॉलिटिकल यात्रा है जो जिसकी पहली कोशिश है Rahul Gandhi की छवि को ठीक करना, दूसरी कोशिश है कि रियल इश्यूज पे आम जनता को जागृत करना, अवेयर करना कि आप इश्यूज पे बात करिए, आपको भटकाने की कोशिश हो रही है।
अवेयर करें।
तो इसलिए कहीं वो महंगाई की बात करते हैं, बेरोजगारी की बात करते हैं, आ, कैसे रोजगार मिलेगा इसकी बात करते हैं, चाइना के साथ जो हमारा टसल है उसकी बात करते हैं और उसको इकोनॉमिक क्षेत्र में कैसे आर्थिक क्षेत्र में हम चाइना से दो दो हाथ करें और तब जाकर हम चाइना के मुकाबले खड़े हो सकते हैं, पहले उनको आर्थिक क्षेत्र में हराना होगा, इसलिए इसकी बात करते हैं। तो Rahul Gandhi आज अपनी छवि को बदलते हुए नजर आ रहे थे। अब थोड़ी ही देर में जब हम लोग बात कर रहे हैं तो बीजेपी की तरफ से, सरकार की तरफ से बयान आएंगे, बड़े नेता बयान देंगे कि कैसे वो कन्विंस नहीं है, कैसे ये देश कन्विंस नहीं है। देखिए, एक नैरेटिव बिल्ड करने की कोशिश होती है। बहुत दिनों के बाद congress ने एक सीरियस नैरेटिव बिल्डिंग का एक्सरसाइज शुरू किया है, जब वो डाउन एंड आउट है कि हम एक पैरेलल नैरेटिव खड़ा करेंगे।
हम्म हम्म।
अब क्या बीजेपी या सरकार इसको खड़ा नहीं होने देती है या congress पार्टी खड़ी हो पाती है इस नैरेटिव के साथ, इसमें एक चैलेंज है।
अच्छा, कहा जाता है कि आप जितना नीचे जाते हो उतना ही ऊपर भी उठते हैं। तो मुझे ये दिख रहा है क्योंकि जब Rahul Gandhi इस बात का जिक्र करते हैं कि लोग मुझसे पूछ रहे हैं कि आप टी शर्ट में क्यों चल रहे हैं, आपको ठंड नहीं लगती है क्या, तो जिक्र वो कितना गंभीर कर देते हैं कि किसानों से पूछिए जब वो ठंड में बैठे हुए थे बॉर्डर पे, उनको ठंड नहीं लग रही थी क्या। तो मतलब वो अब छोटी बात भी काफ़ी गंभीरता से वो कह देते हैं जिस बात को वो पहले डिफेंड नहीं कर पाते थे। और आ, मुझे लगता है कि आ, एक बदलाव एक बदलाव जो congress में आया है राहुल की राहुल को लेकर जो लोगों में आएगा आने वाले दिनों में, क्योंकि धीरे धीरे चीज़ें आगे बढ़ रही हैं, तो ये एक डेमोक्रेटिक लिहाज से भी अच्छी चीज़ है। हम किसी का हम किसी के पक्ष में नहीं खड़े हैं, लेकिन राजनीति है, उसमें दोनों पक्ष, सत्ता और विपक्ष मजबूत होने चाहिए, ये तो कहा जाता है। तो एज अ मीडिया पर्सन मुझे लगता है कि ये जो Rahul Gandhi की छवि या फिर आज जो वो जिस तरह से बोले हैं, वो लग रहा है कि आने वाले दिनों में लोकतंत्र, जिसे हम कहते थे कि डर रहे हैं लोग, लाचार हो गया है, वो अब लाचार नहीं रहेगा।
देखिए, खासतौर पे विपक्ष, आपने सत्ता और पक्ष और विपक्ष दोनों की बात की, मजबूत होना चाहिए।
हम्म
डेमोक्रेसी को वाइब्रेंट बनाने के लिए
हम्म
उसको आ, एक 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 वो लॉजिकल कंक्लूजन तक चीजें जाएं, इसके लिए विपक्ष का मजबूत होना बहुत जरूरी है और विपक्ष कमजोर स्थिति में है।
हम्म हम्म
पहला चरण, पहला उसका फेज अगर देखें कि आप अपनी इमेज को बदलना चाहते हो, आप एक सीरियस इमेज के साथ आना चाहते हो, ये तो हो सकता है कि इस साढ़े तीन हजार किलोमीटर की यात्रा से हो जाए, इसमें कोई डाउट नहीं है।
हम्म
जो रियल इश्यूज जिसके साथ अभी भी congress जूझ रही है वो ग्राउंड पे संगठन है।
हम्म
उत्तर प्रदेश में संगठन कहां है, बिहार में संगठन कहां है, बंगाल में संगठन कहां है, तमिलनाडु में संगठन कहां है, तो ये जो है वो रियल इश्यूज हैं। साइमल्टेनियसली क्या उस पर काम हो रहा है? ये आपकी छवि को ठीक कर देंगे, हाँ, आपको विपक्ष के नेता के तौर पे एस्टैब्लिश कर सकते हैं, वो विपक्ष के नेताओं में आप सबसे स्वीकार्य या सबसे अधिक पॉपुलर हो सकते हैं, सबसे बड़ी पार्टी के नेता हो सकते हैं, लेकिन क्या संगठन में इतना बड़ा मादा है, इतना ज्यादा, इतनी ज्यादा ताकत है कि ये कि आप एक माइटी संगठन को, बीजेपी 24/7 इलेक्शन मशीनरी मैं उसको बोलता हूं, 24/7 इलेक्शन मशीनरी से लड़ने के लिए तैयार है। क्या नरेंद्र मोदी जैसा आ, उनके पास जो कैप्टन है, क्या उसके सामने आप खड़े होकर उनकी संगठन उनके साथ जुड़ती है, उनका इमेज, उनकी लोकप्रियता, उनका संगठन ये सामने जब खड़ा होता है तो क्या आप उसको चैलेंज देने की स्थिति में हो? तो ये ओवर स्टेटमेंट होगा कहना कि अब कांग्रेस पार्टी खड़ी हो गई है। नहीं, कांग्रेस पार्टी Rahul Gandhi को खड़ा करने के प्रयास में है और Rahul Gandhi और गांधी परिवार जब खड़ा होता है तो संगठन भी, जब आप इतनी लंबी यात्रा करते हो तो संगठन भी खड़ा होता है, लेकिन जिस लेवल पे उसका इरोजन हुआ है, जिसका कटाव हुआ है, उसका क्षरण हुआ है, क्या इतनी जल्दी आप संगठन में वो एनर्जी, उसको इतना एनर्जाइज कर सकते हैं कि आप एक माइटी संगठन जो आपकी पॉलिटिकल एडवर्सरी है उसको उसके सामने लड़ने को तैयार है क्या? ये एक बड़ा सवाल अभी भी है जो अनआंसर्ड है।
अच्छा सुकेश जी, आखिर में आ, मैं इस बारे में भी बात करना चाहूँगा कि Rahul Gandhi शुरुआत से ही मीडिया को, क्योंकि हम लोकतंत्र की बात कर रहे हैं, स्तंभ एक मीडिया भी है, मीडिया पे बहुत हमला करते हैं और कहते हैं कि मीडिया हमें नहीं दिखाता है और जो भी हम पॉजिटिव चीज़ कर रहे हैं उसे नहीं दिखाता है, हर चीज़ को नेगेटिव दिखाने की कोशिश करता है, हमारे पीछे पड़ा है। क्या मीडिया की भूमिका आप ज़्यादा मानते हैं Rahul Gandhi की छवि खराब होने में, या फिर जो हम पप्पू का जिक्र कर रहे हैं बनाने में?
<coughs> देखिए, इसको हंड्रेड परसेंट खारिज कर देना खुद से झूठ बोलना है कि मीडिया जो है उसकी उसका कोई रोल नहीं है।
हम्म हम्म
मीडिया क्या अपनी भूमिका का निर्वाह कर रहा है, क्या ये एक इंडिपेंडेंट टॉपिक है जिस पे अलग से बहस हो सकती है। हमारा काम सरकार की कमियों को उजागर करना है।
हम्म
हमारा काम विपक्ष के साथ जो गणेश शंकर विद्यार्थी ने जो जिस तरीके की पत्रकारिता का, का एक स्वरूप खड़ा किया था कि हमें विपक्ष के साथ खड़ा होकर सरकार को चेकमेट करना है, क्या मीडिया वो काम कर रहा है?
हम्म हम्म
आप जब माइन्यूटली उसका अध्ययन करेंगे, और माइन्यूटली अध्ययन करने की जरूरत नहीं है, इनफैक्ट सरसरी निगाह से भी देखेंगे तो आपको लगेगा कि we are found lacking at many places. तो ये उनका आरोप कुछ हद तक सही हो सकता है, लेकिन सारा आरोप मीडिया पे मढ़ देना ये भी ठीक नहीं है।
हम्म
ये ये एक हाफ ट्रुथ है जिसको वो अपने लोगों के बीच डालना चाहते हैं। उनको लगता है कि उनके समर्थकों के बीच ये बात डालनी जरूरी है कि आप मीडिया को देखकर इमेज मत बनाइए, आप मीडिया को देखकर कांग्रेस को कमजोर मत समझिए, आप मीडिया को देखकर आ, मुझे एक अप अपरिपक्व नेता के तौर पे मुझे मत देखिए। तो वो एक उस तरीके का नैरेटिव बिल्ड करना चाहते हैं। लेकिन मीडिया का जो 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 वर्ताव है, मीडिया का जिस तरीके का इंगेजमेंट है आज की तारीख में, उस पर एक अलग बहस की जरूरत है।
उन्हें क्या लगता है कि वो अगर मीडिया पे हमला बोलेंगे तो मीडिया जो अभी काम कर रहा है जिस तरह से वो चेंज हो जाएगा?
नहीं, उनको ये लगता है कि आ, एक लार्ज सेक्शन ऑफ मीडिया उनके खिलाफ है, अब इससे ज्यादा उनके खिलाफ कुछ नहीं हो सकता, इसलिए अब उन्होंने ओपनली कहना ये शुरू कर दिया है कि आप देखें तो मीडिया हमारी बात नहीं दिखाता, मीडिया किसानों की बात नहीं दिखाता।
हम्म। हम्म। हम्म।
यही आ, समय था आ, पिछले साल जब बहुत दिनों तक किसान आंदोलन चल रहा था, मीडिया की एक अहम भूमिका थी और मीडिया ने अपना रोल अदा किया।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
लेकिन जिस तरीके से मैं बाकी इश्यूज को इश्यूज की भी बात कर रहा हूं, उसमें कई बार हम शायद उतने प्रोएक्टिव नहीं दिखते हैं, ये कंसीड करने में कोई हर्ज नहीं होना चाहिए। मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूं, मैं मीडिया एज ए सेक्शन की बात कर रहा हूं। उसमें कई बार ऐसा लगता है कि हम हाफ हार्टेड तरीके से काम करते हैं, हम एजेंडा ड्रिवन काम करते हैं, उसकी तरफ वो इशारा करते हैं अपनी कमियों को छुपाते हुए। ये सारी उनके अंदर जो कमियां हैं वो सब मीडिया ने नहीं दी है।
हम्म।
अगर मीडिया उनके खिलाफ है तो उन्हें ज्यादा तीव्र गति के साथ, ज्यादा तीव्रता के साथ उसका और मुकाबला करने की जरूरत है।
नहीं, अगर मीडिया अगर मीडिया खिलाफ है तो जिस तरह से अभी वो चल रहे हैं, अगर वो पहले चल दिए होते तो ये छवि बहुत पहले या तो बनती ही ना, या तो बहुत पहले मिट गई होती।
ये रेट्रोस्पेक्टिव में तो बहुत बहुत सी बारी बातें कही जा सकती हैं, उस पर कभी बाद में चर्चा हो जाएगी।
हाँ हाँ चलिए सुकेश जी, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे दर्शक भी बता सकते हैं कि वो क्या सोचते हैं। Rahul Gandhi जब आज लाल किले पर भाषण दे रहे थे तो एक तेज, एक उनके चेहरे पर वो गुस्सा और वो तमाम चीज़ें जो एक नेता को बड़ा नेता बनाती हैं वो नज़र आ रही थी। क्या आपको भी ऐसा नज़र आता है? हमें कमेंट करके बताएं। बहुत बहुत शुक्रिया।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News 24.